अगर किसी की खबर लेनी हो तो प्रधानमंत्री Modi से बेहतर खबर लेने वाला इस देश में कोई नहीं है। वो जब भी किसी पर हमला करते हैं तो चुटकी लेने के टोन में अपने शब्दों की जादूगरी का इस्तेमाल करते हुए विरोधी नेता की ऐसी धुलाई करते हैं कि फिर वो ठीक से उठने के लायक भी नहीं बचता। और कम से कम एक हफ़्ते तक के लिए मीम्स बनाने वालों और हास्य कवियों और जोक्स लिखने वालों को मसाला मिल जाता है। और इधर बीच चुनाव है तो प्रधानमंत्री Modi एक दिन में कम से कम तीन से चार रैलियाँ करते हैं और विरोधियों की तीन से चार बार दिन भर में ठीक से धुलाई करते हैं, फिर सुखाते हैं और फिर से भिगोकर धोते हैं। पहली बार दक्षिण भारत के दौरे पर निकले प्रधानमंत्री Modi ने Karnataka के Koppal में रैली की और फिर JDS और Congress की शामत आ गई। बाप बेटी नाती की धुलाई करते समय प्रधानमंत्री Modi Congress को भी हल्के हल्के हाथों से कचार रहे थे। प्रधानमंत्री Modi ने सबसे पहले दोनों पार्टियों पर परिवारवाद का आरोप लगाया, फिर कहा कि ये दोनों ही पार्टियाँ जनता से कटी हुई और सिर्फ़ अपने परिवार से जुड़ी हुई हैं। Congress और JDS की प्राथमिकता खुद और परिवार का स्वार्थ ही है। इन दोनों ही पार्टियों का मिशन कमीशन है। प्रधानमंत्री Modi यही नहीं रुके और आगे कहा कि इन्हें आपकी आवश्यकताओं की परवाह नहीं है, खुद का स्वार्थ और परिवार का स्वार्थ ही इनकी प्राथमिकता है। अब बारी थी प्रधानमंत्री Modi की बारी बारी से क्लास लगाने की। तो सबसे पहले Karnataka के मुख्यमंत्री एच डी Kumara Swamy को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि यहाँ के मुख्यमंत्री ने कहा है कि जिनको दो वक्त का खाना नहीं मिलता है वो ही सेना में जाते हैं। क्या ये हमारे वीर सैनिक का अपमान नहीं है? अरे डूब मरो देश की सेना का अपमान करने वालों। Modi ने कहा कि एच डी Devgowda जी के बेटे ने कहा कि केंद्र में अगर फिर से Modi सरकार बन गई तो वो राजनीति से संन्यास लेंगे। ठीक इसी तरह 2014 के चुनाव में स्वामी Devgowda जी ने कहा था कि अगर Modi पीएम बनेंगे तो मैं संन्यास ले लूँगा। उन्होंने क्या किया ये आपके सामने है। अब वही बात बेटा कर रहा है, ये भी क्या करेंगे आपको पता है। इस बार सोच समझकर वोट करिए, किसी के बहकावे में ना आए। जो भी हो, प्रधानमंत्री Modi विरोधियों को ठिकाने लगाने में माहिर हैं और जितने बेहतरीन ढंग से प्रधानमंत्री Modi किसी को ठिकाने लगाते हैं उतना कोई नहीं लगा पाता। जो भी हो, अब Karnataka की जनता Modi पर कितना भरोसा करती है ये तो 23 मई को ही पता चल पाएगा।
भारत माता की, भारत माता की। मंच पर विराजमान भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष श्रीमान येदियुरप्पा जी, भाई जगदीश शेट्टर जी, सभी वरिष्ठ नेतागण, सभी उम्मीदवार बंधु भगिनी, मंच पर उपस्थित सभी वरिष्ठ नेतागण और विशाल संख्या में पधारे हुए मेरे प्यारे भाइयों बहनों,
ट्रांसलेशन नहीं चाहिए, जरूरत नहीं सर, आपका भाषा समझ नहीं, not necessary sir translation जरूरत नहीं सर, आपका भाषा समझ में
लोगों को मना करने दो। मुझे बता रहे हैं कि ट्रांसलेशन की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, अरे गजब का यार है आपका।
बिल्कुल।
मैं चारों तरफ देख रहा हूं, लोग ही लोग हैं। ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಪೂಜ್ಯ ಗವಿ ಸಿದ್ದೇಶ್ವರ ಸ್ವಾಮಿಗಳ ಚರಣಗಳಿಗೆ, ಗವಿ ಮಠದ ಸಂತ ಪರಂಪರೆಗೆ ಭಕ್ತಿಪೂರ್ವಕ ಪ್ರಣಾಮಗಳು. ಈ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದ್ದ ಎಲ್ಲ ಮಹಾತ್ಮರಿಗೆ ನನ್ನ ನಮನಗಳು. भाइयों बहनों, इतनी भयंकर गर्मी में आप हम सबको आशीर्वाद देने के लिए आए, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं। ये दृश्य दिखाता है कि हवा का रुख किस तरफ है। हिंदुस्तान में मुझे जहां जहां जाने का मौका मिला है, पूरे देश में फिर एक बार, फिर एक बार पूरे देश में जन जन की यही आवाज है। एक लहर चल रही है। भाइयों बहनों, मैं इस पूरे क्षेत्र के हर देवी देवता को नमन करता हूं। बंधु भगिनी, ये संयोग ही है कि मुझे रामनवमी के पहले किष्किंधा के करीब आने का अवसर मिला। श्री राम सेवक हनुमान का सेवा भाव, सबरी का भक्ति भाव यहाँ के कण कण में है। इसी सेवा भाव से आपके इस प्रधान सेवक ने ही आप सभी की देश की सेवा करने का एक नम्र प्रयास किया है। आपके भरपूर आशीर्वाद और सहयोग का परिणाम है कि आज जमीन से लेकर अंतरिक्ष तक भारत का डंका बज रहा है। अब मैं Lok Sabha चुनाव के लिए आपका फिर से आशीर्वाद मांगने के लिए आया हूं। आशीर्वाद मिलेगा ना? यहां के सभी Lok Sabha क्षेत्रों से मिलेगा, पूरे Karnataka से मिलेगा। मैं फिर एक बार आपका आभार व्यक्त करता हूं। मुझे बताया गया है इन दिनों भांति भांति के बयान मेरे खिलाफ आ रहे हैं। आपका प्यार मेरी सर आंखों पर। मैं आगे बोलूं, आपका प्यार ये दिल्ली में बैठे हुए लोगों की नींद खराब कर रहा है।
आजकल हताशा और निराशा में डूबे हमारे विरोधी दल के सभी नेता आजकल Modi के खिलाफ अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं। मुझे बताया गया कि श्रीमान Devgowda जी के बेटे ने कहा है कि केंद्र में दोस्तों जगह है नहीं, आप वहीं रुक जाइए। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, वहीं रुक जाइए। देखिए, ऐसा मत कीजिए। हम यहाँ के पुलिस को सबको सहयोग करना चाहिए हमने। देखिए, जगह छोटी पड़ गई, मैं आपका प्यार उत्साह समझ सकता हूं, लेकिन शांति बनाइए। Devgowda जी के सुपुत्र ने कहा कि केंद्र में अगर फिर सरकार बन गई तो वे राजनीति से संन्यास ले लेंगे। आपको इनकी बातों पर भरोसा है? ये लोग कभी सच बोलते हैं? आपको याद है 2014 के चुनाव में स्वयं Devgowda जी ने कहा था कि अगर Modi जी जीत के आएंगे, Modi जी पीएम बनेंगे तो मैं संन्यास ले लूंगा। उन्होंने लिया क्या संन्यास? पिताजी ने संन्यास लिया क्या? बेटा संन्यास लेगा क्या? अरे संन्यास की बात छोड़ो, परिवार में जितने बच्चे हैं सबको टिकट दे रहे हैं। आप लोगों के इस उत्साह को देख लेते, अगर वो अपने आईबी के रिपोर्ट से जान लेते तो शायद दोबारा ऐसा बोलने की हिम्मत नहीं करते। इस Lok Sabha चुनाव के नतीजे किस तरफ जा रहे हैं वो आपकी ये ऊर्जा, या आपका जोश, आपका उत्साह बता रहा है। साथियों, 2019 ये चुनाव राष्ट्रवाद और परिवारवाद के बीच का है। नेशन फर्स्ट या फैमिली फर्स्ट, इसके बीच का चुनाव है। भाइयों और बहनों, Karnataka में इस परिवारवाद के प्रतीक है Congress और JDS दोनों। दोनों ही पार्टियां जनता से जितनी कटी हुई है उतनी ही सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार से जुड़ी हुई है। इनके लिए आपकी आवश्यकताएं, देश की जरूरतें, इसकी उनको परवाह नहीं है। लेकिन उनकी प्राथमिकता है खुद का स्वार्थ, परिवार का स्वार्थ। और उनका मिशन क्या है? उनका एक ही मिशन है, कमीशन।